हेलो दोस्तों, तो आज हम बात करते हैं Old Spice Timber fragrance के बारे में। Hi guys, welcome back, this is Anshul Bhatia and you are watching Perfume Beast. तो फ्रेंड्स, जैसा कि मैंने इंट्रो में आपको बताया कि आज हम बात करने वाले हैं ओल्ड स्पाइस के टिम्बर फ्रेग्रेंस के बारे में। ये एक बेसिकली स्वीट, स्पाइसी और वुडी टाइप सा डियो है और ये जैसा इसका नाम है टिम्बर, अपने नाम के साथ बहुत अच्छे तरीके से एसोसिएट करता है। And according to me it's a perfect office wear deo, that too in very come budget. और अगर मैं इसकी खास बात आपको बताऊं, it's a great elite smelling deo. और जो इसकी खासियत है वो इसके नोट्स के अंदर छुपी हुई है। जैसा मैंने आपको कहा, ये एक स्वीट, स्पाइसी और वुडी टाइप सा डियो है। तो जो इसका स्टार्ट है, जब आप इसको स्प्रे करेंगे, जो सबसे पहला इसका इंप्रेशन आएगा वो बहुत ही ज़्यादा स्पाइसी आएगा। और उस स्पाइसीनेस जो इसकी, अ, शुरुआत है, उसकी स्पाइसीनेस के पीछे जो चीज़ें रिस्पॉन्सिबल हैं वो है सिनेमन, कहीं ना कहीं टोंका बीन भी उसके लिए रिस्पॉन्सिबल है। और ये जितने भी इंग्रेडिएंट्स हैं ये आप कह सकते हैं मल्टी फेसेट्स हैं, इनके चेहरे बहुत सारे हैं, अलग-अलग चेहरे हैं, यानी कि ये डियो के अंदर अलग-अलग तरीके से काम करते हैं। और अगर मैं इसके अंदर अपना फेवरेट इंग्रेडिएंट आपको बताऊं जो इसकी स्पाइसीनेस के लिए रिस्पॉन्सिबल है, वो है सिनेमन। और सिनेमन को मैं रॉ भी बहुत ज़्यादा टाइम चबाता हूँ। I use it as a mouth freshener, I use it as a breath freshener. और अगर सिनेमन का एक्सपीरियंस आप सब लोगों ने भी बहुत बार किया होगा, जब हम सिनेमन को चबाते हैं, जब हम मुंह में उसको रखते हैं तो इनिशियली जो उसका थोड़ा सा टेस्ट आता है वो हल्का सा बिटर होता है, थोड़ा सा कड़वा होता है। जब हम उसको चबाते हैं तो वो इमीडिएटली या सडनली मीठा, अ, टर्न ले लेता है, स्वीट टर्न ले लेता है। तो इसके अंदर भी जो सिनेमन का काम है इस डियो के अंदर वो भी कुछ वैसा ही है। जो इसका इनिशियली स्पा-, अ, स्टार्ट है वो थोड़ा सा स्पाइसी है और बाद में ये स्वीट टर्न ले लेता है। और जो चीज़ें इसकी स्वीटनेस के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं वो है tonka beans and somewhere vanilla. तो टोंका बीन की भी जो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं वो कहीं ना कहीं थोड़ी सी वनीला के साथ मिलती जुलती हैं, लेकिन अंडरटोन्स में वो आपको स्पाइसीनेस भी देती है और स्वीट भी फील करवाती है। और जो इसके नोट्स का एक्सपीरियंस है वो यहीं ख़त्म नहीं होता है, क्योंकि इसके अंदर आपको डेप्थ भी मिलेगी, वार्म्थ भी मिलेगी। डेप्थ आपको हो सकता है वो थोड़ा सा जो क्रीमी टच आता है because of its creamy notes, और जो इसकी वार्मथ है वो आपको टोंका बीन प्रोवाइड करती है। लेकिन इसके अंदर एक और जो खास बात है वो है इसके वुड नोट्स। जैसा कि मैंने आपको कहा, इसका नाम है टिम्बर और ये अपने नाम के साथ बहुत क्लोजली एसोसिएट करता है। टिम्बर के अंदर भी मैं अगर आपको बताऊं कि जो मेरी ऑब्जर्वेशन है, इसके अंदर गीली और सूखी लकड़ी दोनों का बहुत अच्छा खुशबू आता है। कभी आपने जब लकड़ी गीली होती है उसके अंदर से जो खुशबू आती है, आपने कभी नोटिस किया हो तो वैसी खुशबू इसके ड्राई डाउन के अंदर भी आपको मिलती है। अब ऐसे तो इसके नोट्स के एक्सपीरियंस को मैं बहुत ज़्यादा और डिटेल में डिस्कस करके आपको बता सकता हूं, लेकिन मुझे ऐसा लगता है वो कहीं ना कहीं बोरियत की तरफ चला जाएगा। लेकिन ओवरऑल अगर मैं इसको आपको बताऊं कि ये एक बहुत ही अच्छा डियो है। ओकेजन्स जो मेरे दिमाग में समझ आते हैं वो है लाइक कहीं ना कहीं it's a good office wear, it's a good date wear, it is good for dinner, dinners also. और अगर इसके एज ग्रुप की बात करूँ तो 25 प्लस मुझे समझ आता है। लॉन्जेविटी इसकी बहुत ज़्यादा अच्छी है।
मॉडरेट से लेकर स्ट्रॉन्ग के बीच में ये लास्ट करता है। और अगर प्राइस की बात करूं, इट्स सारी की सारी जो ओल्ड स्पाइस की सीरीज़ है वो यूनिफॉर्म प्राइस्ड है। आपको जैसे मैंने बताया था कि 249 की इसकी एमआरपी है फॉर 140 एमएल, लेकिन 225 के आसपास आपको ये ऑनलाइन या ऑफलाइन कहीं पे भी इजीली मिल जाएगा। तो अब बारी आती है इस हफ्ते के गिव अवे के सवाल की, और वो सवाल ये है कि ओल्ड स्पाइस डियोज को इंडिया में कौन सी कंपनी मैन्युफैक्चर करती है। आपको अपने जवाब हमें कल, जो कि है Saturday रात 10 बजे तक देने हैं, और वो जवाब आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दिए गए नंबर और बाकी सब डिटेल्स के साथ आपको व्हाट्सएप करने हैं। तो मैं उम्मीद करता हूं आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। इससे पहले मैं आपकी इजाज़त लूँ, I just want to से महकते रहिए, मुस्कुराते रहिए। Till next time, enjoy life, take care.